तो देखो बीटर टाइप 3 का जो है एक सेकंड लाइप 3 मैंने बताए कि डारेक्ली किसी संबंदों के बारे में नहीं देगा वो इन डारेक्ट तरीके से आप लोगों को बताएगा कि किसी तस्वीर को या तो बतादेगा कि यह तस्वीर है यह इनसे आपका संबंद बताएगा ठीक है या तो दूसरा आपको बतादेगा किसी वेक्ति को बताके कि इसकी ओरेसारा करते हुए वेक्ति अपनी चीजों को डिसकस करेगा ठीक है तो उस तरह के कोश्चन होते हैं यहाँ पर तो इन्हें कैसे करना है यह हम लोग पहले पढ़ चुके हैं बट मैं आज इसको फिर से दुबारा रिवाइस कराऊंगा तो पहला कोश्चन है हमारे पास कि मन्जू ने सुस्मा को अपनी सहेली से मिलवाया और मिलवाते हुए कहा इनके अब देखो ब्रैकेट में इनके मतलब है सुस्मा के पिता के एकलोते बेटे की पती मेरी सास है मन्जू का पती सुसमा से कैसे संबंदेत है देखो यहाँ पर सारी चीज़े इंडारेक्ट है तो पेटा इसको अटेम्ट करी है आप लोग एक मुट का समय दे रहा हूं मैं इसके लिए option C option C very good चलो रूपल ने जवाब दिया है निधी क्या कहना है आपका अगर आपको पुराना मेथड याद होगा तो इसमें हम लोग दो व्यक्तियों की बात कर रहे है ठीक है एक मंजू की बात कर रहा है ठीक है तो हम यहाँ पर सबसे पहले व्यक्तियों की बात कर ले एक मंजू है इनको मंजू मान लो और यह दूसरी कौन है सुसमा ठीक है अब देखो मंजू ने सुसमा को अपनी सहेली से मिलवाया और कहा इनके मतलब किसकी बात हो रही है सुसमा की बात हो रही है सुसमा के पिता तो अब सुसमा यह सुसमा है इनके पिता इन से उपर होंगे तो यह सुसमा के फादर होंगे जैसा कि हम टाइप वन टाइप टो में किया था हम लोगों ने सुसमा के फादर सुसमा नाम से हमें क्या पता लग रहा है हमें क्लियर हो रहा है कि यह एक मैला है उसके बाद क्या है सुसमा के पिता के एकलोते बेटे, अब इनका बेटा एक ही है, अब इनका जो बेटा है, सन है, वो सुसमा का क्या होगा? सुसमा का भाई होगा सुसमा का भाई होगा इनके पिता के एकलोते बेटे ठीक है सुसमा के पिता के एकलोते बेटे की पतनी अब इनके बेटे की पतनी वाइफ ठीक है अरे सॉरी वाइफ में हम लोग negative sign लगाएंगे ठीक है यहां negative हो जाएगा तो यह husband wife है यह सुस्मा क्या हो इनकी सुस्मा अगर इनकी wife की ननत हो गई यहां तक तो हम लोग को clear हो गया एक लौते बेटे की पतनी अब यहां किसकी बात कर रहा है मेरी सास है अब यहां पर आप ध्यान दोगे तो मंजू अपनी बात कर रही है मंजू की सास है ठीक है अब मंजू की सास कैसे होंगी भई मंजू मंजू के कोई husband होंगे मंजू नाम सिर्फ हम में पता लग रहा है कि महिला है मंजू की husband होंगे एच बना देते हैं इनको plus sign दिखाते हैं और इनकी माता जी जो इनके husband की mother है मंजू की सास हो गई तो अब यहां पर क्या बोला है यह जो wife है यह wife जो है यह कौन हो गई मंजू की सास हो गई यह दोनों same है यह clear हो गया बोलो बेटा यहां पर मदर और यहां पर क्या लिख देंगे सुमा अब यहां पर हम देखेंगे उनके नीचे मंजू है भाई मंजू क्या है इनकी इनके बेटे यह जो इसकी वाइफ है इनके वाइफ की बेटे की पत्नी है ठीक है इनके बेटे की पत्नी है अब आपसे क्या पूछ रहा है कि मंजू का पती जो मंजू का हस्बेंड है वह कहां पे होगा यहां पे होगा नीचे मन्जू का हजबेंड सुसमा से कैसे संबन देते तो सुसमा के भाई की बेटी है ठीक है सुसमा के भाई की बेटा है बेटा बेटा सुसमा के भाई का बेटा है इसका हजबेंड ठीक है है यह उसका इसकी वाईप है मंजू ठीक है तो यह क्या होगा यह ब्रतीजा होगा कि भाई का बेटा क्या होगा क्लियार है वेन विटने स अगले कोश्ण पर आते है सक्षम ने अपने मित्र से निधी का पर्चे कराते हुए कहा तो यह सारे कोश्चन सीजियल वाले हैं और जो लेटिस्ट में आये हैं मैं पीछे क्यों कुश्चन नहीं करा रहा हूं कि दो जाद दस आठक करा हूं वदी तो ध्यान दीजे इन पे और एक चीज़ और इसमें ध अंदे देख और हमारे रिलेसिन हमाडे चैप्टर का नाम क्या है है değiş्चे cac left comment की बात करेंगे जो रूस्त दारों की शम्रन दो की हुए यहाँ पे फ्रेंड नहीं आएंगे यहां फ्रेंड्स नहीं आएगे तो फ्रेंड को यहां पे नहीं हमको इंक्लूट करना है ठीक है? पीता होगा अच्छा आपने कर भी दिया पर पीता होगा अच्छा पिता है चलो देखते हैं क्या आ रहा है किसका नहीं हुआ है वो बताएं पहले बहुत से लोग है जिनका संध्या साधना आपका क्या आया बेटा? पितीक और निलेस की तो वाज आई थी रूपल और सलोनी आप नहीं बता रही है ती आप्शन सी ओप्शन चलो ठीक है अब यहां पर भी देखो दो लोगों की बात हो रही है यहां पर भी अगर हम देखें तो दो लोगों की बात हो रही है अब वो दो लोग है कौन इस पर ध्यान देते हैं एक तो सक्षम है ठीक है एक है सक्षम और दूसरा कौन है दूसरा है निधी अच्छा दूसरी निधी है तुम्हाई बात नहीं हो रही बेटा यहां कोई और निधी है ठीक है तो सक्षम ने अपने मित्र का से तो यहां मित्र आ गया तो क्या करेंगे मित्र कों लोग इनको संबंदों में कभी लेते ही नहीं हम लोग ठीक है यह याद रखिएगा तो सक्षम ने अपने मित्र से निधी का पर्चे तो यहां पर दो व्यक्ति की अगर हम बात करेंगे तो एक सक्षम होंगे दूसरी निधी होंगी का पर्चे कराते हुए कहा वह मेरे अब यह कौन बोला है यह सक्षम कह रहा है और किसके लिए कह रहा है निधी के लिए ठीक है तो अब अपनी बात कर रहा है वह मेरे तो मेरे ही बात कर रहा है तो यह सक्षम अपने लिए बोला है क्या बोला सक्षम सक्षम कह रहा वह मेरे पिता तो सक्षम उसको क्या करेंगे सक्षम के उपर उसके पिता होंगे फादर होंगे प्लस लगा देते हैं फादर पे उनके सक्षम पे भी प्लस लगा देते हैं उसके बाग वह मेरे पिता के की पत्नी पिता की पत्नी, मतलब इनकी मदर हो गई, माइनस साइन लगा दो यहाँ पे है, पिता की पत्नी के एक लोते पुत्र, अब भाई माता पिता का एक लोता पुत्र, वो सक्षमी होगा, यह किसकी बात करगा सक्षम, अपनी खुद की बात कर ला है, या पुत्र बोल ला है, एक सक्षम अपनी बात कर रहा है ठीक है उसके बाद एक लौते पुत्र की पुत्री है तो सक्षम की पुत्री सक्षम किसकी बात कर रहा है पुत्री की अब फिर क्या गह रहा है सक्षम पुत्री है और यहाँ पे स्टेटमेंट close हो जाता है और यह किसके लिए कह रहा था यह कह रहा था निधी के लिए तो पुत्री कौन होई है निधी होई ठीक है तो यहां आप से कोशन क्या पूछ रहा है कि सक्षम का निधी से क्या संबन्द है ठीक है सक्षम क्या है निधी का सक्षम निधी का पिता है तो यहाँ पर जो option follow करेगा वो option करेगा C पिता सभी का गया था लेकिन अच्छा कोश्च नहीं है भी ठीक है CGL 2000 उन्निस पूछा भी गया है अब एक कोश्चा है CGL 2000 सोला का जल्दी से आप इसे बताईए सब लो Sir A option very good Yes Sir चचेरा पुपेरा भाई चलो इसको देखें कैसे क्या हो इसको देख लेते हैं इसमें best क्या होगा ठीक है तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ बात किसकी किसकी हो रही एक पुरुस है और एक महिला है तो यहाँ पर इनको पुरुस माल लेजिए तो दो लोगों की बात हो रही एक पुरुस है और एक महिला है अब इस statement क्या हो रहा है यह बोला है तुम्हारी माता यह क्या कौन रहा है यह कह रहा है पुरुस और महिला से कह रहा है तुम्हारी माता तो जो ये महिला है महिला है इसकी माता, मदर इसकी तुम्हारी माता के पती अब इनके मदर के जो पती है हजबन है H लिख देते हैं हम लोग सौट में इनके माता नेगेटिव साइन लगा दिया हमने और हजबन में पॉस्टिव साइन ठीक है तुम्हारी माता के पती की बहन अब इनकी एक सिस्टर है यहां सिस्टर नेगेटिव साइन लगा दो सिस्टर पे इनकी माता इनकी माता के हजबन की बहन मेरी माता है मेरी माता है अब यहां मेरी माता मेरी माता मतलब यह किस की बात को हो रही है तो यहां पुरुस को बना दो और पुरुस की माता अब यह पुरुस की जो माता है वो कौन है? यह sister जो है यह same है पुरुस की माता तो हम लोग यहां पे पुरुस को बना सकते हैं न यह दोनों same है तो यहां पे पुरुस भी लिख सकते हैं यहां पे पुरुस को भी हम लोग दर्सा आ सकते हैं पुरुस को यहाँ पर लेआ आएगे क्यों कि यह सेम हो गए यह दोनों जो है तो फिर पुरुस इनका बेटा है अज़े को यहां संबंध क्या बन run रहे अब आब से पूछ रहे हैं कि संबंध क्या है तो यहाँ पर यह जो महिला है किस प्रकास संबंदित है तो महिला के यह क्या होगी महिला की बुगा की बेटा होगा महिला के बुआ का बेटा कौन है ये पुरुस है तो ये कौन होगा फुफेरा भाई होगा ये हो जाएगा फुफेरा भाई लेकिन option में क्या दिया हुआ है चचेरा अबलिक फुफेरा लेकिन इसका actually हम लोगों को पता है ये इसका फुफेरा भाई है तो इसमे option CA सही हो जाएगा ठीक है बेटा आगे बढ़ें अगला question देखिए एक पुरुस का परचा कराते हुए एक इस्त्री ने कहा ये मेरी मा के भाई के पिता के पुत्र का पुत्र है बताईए उस इस्त्री का उस पुरुस से क्या संबंद है ये भी CGL 2016 का प्रस्ने है सर म मेरा भाई म मेरा भाई किसने बोला ये सर भाई होगा सर भाई होगा साथना के पास अच्छा दो लोग म ममेरा भाई और ये का भाई के पक्स में चलो क्या बिटाएगा D option म मेरा भाई म ममेरा भाई का पक्स मजबूत हो रहा है समझ गया मैं आंसर आप लोग का सही आ रहा है इसका बिटा म ममेरा भाई होगा देख लोग कैसे होगा एक पुरुस है और दूसरा क्या है एक पुरुस का परचे देते हुए एक स्त्री ने कहा तो यहाँ दो लोग है हम लोग दो लोग बना देंगे एक पुरुस बना लेंगे और एक स्त्री बना लेंगे ठीक है एक की मातरा नहीं लग रही है थोड़ा नीचे लेखना होगा लिए हमने पुरस बनाया और एक स्ट्री बना दी पुरस पर लगा दो प्लस यहाँ लगा दो मैनस यहाँ पर हमने मैनस लगा दी अब आपसे पूछ क्या रहा है फुष्टन पूछ रहा है आपसे कह रहा है यह मेरी मा एक पुरुस ने परचे देते हुए एक इस्तरी ने कहा अब यहां कह कौन दा यह important होता है इस्तरी कह रही है और क्या कह रही है यह मेरी मा तो अपनी बात कर रही है तो अपनी बात कर रही है तो जो पहला डाइग्राम बनेगा हमारा इस तरी के पक्स में बनेगा तो इस तरी कह रही है मेरी मा तो इस तरी को पहले हम बना देते हैं सबसे पहले इस तरी लिखते हैं इस तरी की मा बनाते हैं इस तरी की मा ठीक है माइनस साइन लगा दो इनकी मापे इस तरी पे भी माइनस साइन लगा दो इस इस्त्री के संबंद में देख लेते हैं तो मा के भाई मामा या प्लस साइन लगा देते हैं मामा पे के पिता के पुत्र अब भीया मामा के पिता ठीक है पिता इनके उपर आ जाएंगे मामा के पिता इनके उपर आ जाएंगे एक्चली इनको नाना कह सकते हो मही लाग इस सिस्त्री के संबंद में ये इनके नाना हो गए क्या कह रहा है पिता के पुत्र का पुत्र है अब इनके पुत्र ये हो गए मामा अब इनका भी एक पुत्र है इनका भी एक पुत्र है वो सकता है यह मामा ना हो कोई और भी मामा हो लेकिन मामा के ही पुत्र होंगे वो एक तरह से देखा जाये तो तो पिता के पुत्र के पुत्र ठीक है इनके भी नीचे हो यहाँ पे हम लोग लगा देते हैं प्लस साइन यहाँ पे स्टेटमेंट क्लोज हो गया तो अब हम लोग क्या करेंगे यह जहाँ पे क्लोज हुआ है इसको ही हम लोग पुरुस मान लेंगे इसको ही यह पुरुस होगा तो यहाँ क्या लिख देंगे हम लोग लिख देंगे आपे पुरुस अब आपसे पूछ क्या रहा है बेटा पूछ रहा है आपसे कि उस इस्तरी का उस पुरुस से क्या संबंद है आपसे कोशन पूछ रहा है उस इस्तरी का उस पुरुस से क्या संबंद है ये इस्तरी इस पुरुस से कैसे संबंद देते है तो ये इनके मामा का बेटा है, ये इनके मामा का बेटा है, तो मामा का बेटे क्या कहते हैं बेटा हम लोग, ममेरा भाई, ममेरा भाई, D-Option, बहुत बच्चों का सही है तब, चलिए इसी तरह आप लोग revision करते लिए, अगले question पर आ जाए, yes sir, question number 5 है, एक फोटो की और इसारा करते हुए राकेस ने कहा, या मेरे दादा के एक मातर पुत्र की पुत्री है, एक फोटो की और इसारा करते हुए राकेस ने कहा, या मेरे दादा की एक मातर पुत्र की पुत्री है, लड़की का राकेस से क्या है, बहुत बढ़े हैं, करें काहर सब्सक्राइब हैं एक फोटोद हो एक फोटो भी एक परशन है नाम से ही पता लग रहा है कि फोटो की और इसार्ण करते हुए राकेश की लाजि जी पतार में है लाकेश कह रहा है वो मेरे दादा तो लाकेश को सबसे पहले हम लोग यहां लिख देते हैं प्लस साइन लगा के इनके पिता फादर फिर इसके उपर क्या हो था ग्रैंड फादर दादा ग्रैंड फादर तो यहां पे भी प्लस साइन लगा दो दादा पे तो इसने क्या गहा, या मेरे दादा के एक मात पुत्र, अब इनके दादा के एक मात पुत्र कौन होंगे, राकेश के पिता जी, इनके दादा के एक मात पुत्र राकेश के फादर होंगे, अब इसके बाद क्या बोला है, या मेरे दादा के एक मात पुत्र की पुत्री है, तो अगे ये डाटर है ये पोतर राकेश पत्र है ये पुत्र सोब हरा तो ये दोनों क्या होँगे आपस में भाई बहन Casey अब आप दिकायाए जो अब आपके से क्या बोला है आप से पूछ रहा है जाठिक का अब देखो यह फोटो है वन great ऑप कि ये राकेश की बहन कौन है ये डाटर जो थी ये फोटो वाली लड़की है ठीक है तो लड़की का राकेश से संबंद बताईए अब वो डारेक्ट आप से यह नहीं पूछ रहाएगी फोटो वाली का बताईए आप बोल ला है कि लड़की का राकेश से संबंद बताईए त चलो, अगले कोशन पर आओं। SSC CPO 2017 का है। एक महिला की और संकेत करते हुए अनुप ने कहा, वह मेरी माता के एक मात्र पौत्र की माता की पुत्री है। संकेत की गई महिला का अनुप से क्या संबन है। पुत्री का। पुत्री किसका जवाब है ये। निदी। पुत्री वेरी गुड़ बच्चों। ये अप्सन पुत्री आ गई। तो देखो यहां पर बात किसकी किसकी हो रही थी, यहां दो लोगों की बात हो रही थी। देखो यहां बात हो रही है, एक महिला की और संकेत करते हुए अनुप ने कहा। तो एक अनुप की बात हो रही है और एक महिला की तो हम लोग पहले यहां पर दो लोगों कर लिख देते हैं। दूसरा लखते हैं अनुप ठीक है, एक महिला और एक अनुप, अब यहां कौन कह रहा है, संकेत करते हुए अनुप ने कहा। अब अनुप कह रहे हैं और कह रहे हैं वह मेरी माता, तो अब डाइग्राम जो बनेगा, वह अनुप के लिए बनेगा, ठीक है? तो अनुप कह रहे हैं वह मेरी माता तो सबसे पहले तो अनुप को हम बना देते हैं ठीक है यहाँ अनुप है अनुप ने कहा यह मेरी माता मदर मदर पे क्या लगाएंगे माइनस साइन अनुप पे प्लस साइन यह मेरी माता कि एक मात्र पौत्र भाई उनका पौत्र एक ही है ठीक है तो एक मात्र पौत्र तो अब हम मान लेते हैं कि अनुप का ही बेटा है या उसके भाई का होगा तो तभी एक मात्र पौत्र होगा तो फिलाल के लिए हम लोग अनुप का ही बेटा मानते हैं तो उनकी माता का एक मात्र पौत्र मतलब बेटे का बेटा तो ये बच्चा हो जाएगा ये पौत्र हो गया ठीक है? यहां पौत्र में क्या साइन लगेगा? प्लस साइन ठीक है? उसके बाद एक मात्र पौत्र की माता अब यहां इनकी माता की बात हो रही है तो यह क्या हो जाएंगे आनुरूप की वाइफ हो जाएगे उसके बाद क्या बोलना है माता की पुत्री है अब एक मात्र पौत्र की माता की पुत्री है तो इनके वाइफ की एक डॉफ है तो अनुप के कितने बच्चे हो गए इस हिसाब से हमें दो दिख रहे हैं एक पौतर और एक ये बेटी एक बेटा और एक बेटी डॉटर माइनस साइन लगा रहा है तो अब आप से पूछ क्या रहा है अब ये जो डॉटर लिखा है जहां पे यहां पे स्टेटमेंट खतम हो रहा है यह आपको ध्याम देना है स्टेटमेंट यहां खतम हो रहा है तो ये डॉटर किसकी बात हो रही है यह जो महिला थी ये डॉटर हो गए ये महिला थी इसको हम लोग डॉटर भी लिख सकते हैं ठीक है जहां पर हमारे statement खतम होता है वहां पर ये daughter आ जाएंगी अब आपसे पूछ क्या रहा है आपसे पूछ रहा है कि संकेत की गई महिला का अनुप से क्या संबंद है भीया अनुप की ये क्या है उनकी पत्नी की बेटी है तो अनुप की भी बेटी होगी आपसे पूछ क्या है अनुप क्या है पूछ रहा है चलो अगले question पर आते है सागर ने मोहन का परचे कराते हुए कहा कि वह उसकी दादी मा के एकलोते पूछ के एकलोते साले का भांजा है सागर मोहन से किस प्रकार संबंदित है ठीक है जल्दी बता ही आप लो क्या C option C option येस सैं अच्छा बामा दो लो दो लो के मामा आगये चलो और बताओ जल्दी देख लेते हैं यहां बात किसकी किसकी हो रही है यहां बात हो रही है सागर की सागर ने मोहन का पर्चे कराते हुए कहा भईया एक सागर है और एक मोहन है कौन कौन है एक सागर है और एक मोहन है तो उपर हम लोग लिख देते हैं सागर सागर और दूसरे कौन है दूसरे है मोहन ठीक है अब कौन कह रहा है वह मेरी सागर ने मोहन का परचे कराते हुए कहा वह मेरी दादी मा तो भीया बोल कौन रहा है सागर बोल ला है ठीक है अब हम लोग डाइग्राम जो बनाएंगे वो सागर का बनाएंगे सागर कह रहा है वो मेरी दादी मा ठीक है तो सागर हम लोग लिख देते हैं अब सागर की दादी सागर पर पहले प्लस लगाओ सागर की दादी होने के लिए पहले इनके फादर को बनाओ यहां तक क्लियर है father के उपर क्या होंगी grandmother grandmother दादी minus sign लगा दे यहाँ clear है सागर के दादी का मतलब हो गया सागर की पिता की मा तो पहले हमने सागर बनाया उसके पिता बना दिया प्लस sign लगा दिया उसके उपर उनकी दादी बना दिया इसके बाद क्या कह रहा है दादी मा के एकलोते पुत्र अब भीया फिर यहां पे statement क्या रहा है एकलोते पुत्र तो भीया उनके पिता ही होंगे ना एकलोते पुत्र है चाचा वालो आफसन क्या कर दिया इन्होंने ख़दम कर दिया? तो एकलौते पुत्र मतलब सागर के पिता जी की बास हुआ रही है यहाँ द धा है? पुत्र के एकलौते साले अब यह साला पहली बास है तुद्ध्यान दो एकलौते साले तो सबसे पहले इनके पिता की जो है साधी कराई जाए अब इनकी पिता की साधी किसे कराई जाएगे इनकी मदर से मदर से और इन मदर का एकलोता भाई है तभी तो साला होगा एकलोता साला बताओ एकलोता भाई है तो यहां हम लोग डारेक्ट लिख देते हैं मामा सागर के रेफरेंस में यह क्या हो गया मामा हो गया ठीक है यहां कोई दिक्कत बोलो बच्चो नो सार अब भांजा अब भांजा एक लौता नहीं है ठीक है भांजी और भी हो सकते हैं चॉट अव्हाब फैला वांजा तो सागर ही यह भी खतम हो रहा है यहां पर क्या हो रहा है यह microbi मतलब होता है इनकी ब translations कि ठेएट्मेंट कर रहें हैं महांजा है तो प्लस साइन लगा दो अब यहां पर रुख गयी है यह है है कर नहां है यह भांजाही मोहन है अब आपसे पूछ क्या रहा है सागर मोहन से किस प्रकाज संबंदित है भीया सागर और मोहन क्या हुए एक ही दोनों भाई हो गए कौन साप्षन आएगा भी गल कहा हुए थी वेटा आप लोग बताइए साधना क्लियर चलो अगले कोशन पर आते हैं पुनित एक स्त्री से कहता है कि तुम्हारे पिता जी की पत्नी की बेहन मेरी बुआ है वह स्त्री पुनित से किस प्रकाज संबंदित है डी ऑप्षन ममेरी बहन ममेरी या चचेरी डी ऑप्षन चलो विया बच्ची ने जवाब दिया ममेरी बहन और यह जवाब बिलकुल सही है लेकिन यहापे ऑप्षन में दो ऑप्षन दे रखता है चलो देख लेते हैं इसको अब यहां बेगा बात किसकी किसकी हो रही है यह बताईए एक बात हो रही है पुनित की और दूसरी बात हो रही है उस स्ट्री की तो जैसा हम लोग हमेशा करते हैं हम लोग दो डाइग्राम बनाएंगे सबसे पहले लिख देंगे पुनित यहां उपर पुनित और दूसरा कौन होगा स्ट्री होगी ठीक है क्योंकि आप इनका संबोधन स्ट्री के रूप में दे रहा है तो पहले पुनित है दूसरी स्ट्री है पुनित प्लस साइन लगाएंगे स्ट्री माइनस लगाएंगे अब क्या कह रहा है पुनित एक इस्त्री से कहता है, तुम्हारे पिता जी, तुम्हारे पिता जी मतलब यह किसकी बात कर रहा है, इस्त्री की बात कर रहा है, तो जो पहला डाइगराम बनेगा, वो इस्त्री के संदर में बनेगा, इस्त्री से कह रहा है, तुम्हारे पिता जी, तुम्हारे पित पतनी, पिता जी की पतनी, मतलब क्या होंगे, इनकी माता होंगे, इस तरीके, मदर, माइनस साइन लगा दो, पिता जी की पतनी, की बहन, सिस्टर, पिता जी की पतनी की बहन, मतलब इनके रेफनेस में क्या हुई जो सिस्टरी की मौसी हो गई, यहादर क्लियर है, बोलो बेट नौ सर पत्णी की बहनिया तक हो गए अब क्या बोला मेरी बुगाँ है अब यहाँ बोला मेरी बुगाँ किसकी बात हो रही है अब भीया इनकी बुवा होने के लिए क्या होगा सबसे पहले पुनित बनाएंगे हम लोग पुनित ठीक है अब भीया पुनित को हम लोग प्लस साइन से दिखाएंगे पुनित के पिता बनाएंगे पुनित के भी फादर को हम लोग दिखाएंगे father plus sign ठीक है अब father दिखाने के बाद क्या दिखाएंगे बुआ मतलब father की sister father की sister तभी तो बुआ होंगी ये तो ये बुआ हो जाएंगी अब यहाँ पे हम लोग negative sign लगा देगे बुआ हैं तो अब देखो यहाँ पे जहाँ statement यहाँ पे खतम किया था उस reference में वो ये दोनों same हो गए अब उस तरी के माता की बहन है और इसके पिता की बहन है ये जो है इनकी मौसी ये इनके पिता की बहन है और यहाँ पे इनकी माता की बहन है तो भीया क्या हो गया? पुनित उनके मामा का बेटा हो गया यह जो अब देखो यहां से क्या संबंद जोड़ा रहा है यह इनका मामा हो गया इनका जो फादर है पुनित का फादर वो इस तरी का मामा हुआ और मामा का बेटा क्या होता है मामा का बेटा होता है ममेरा भाई यहाँ जो option हम लोग को दिख रहा है वो दिख रहा है ममेरा भाई लेकिन oblique में नोंने क्या लख दिया है Oblique में लिखा है रोगने चचेरा भी तो हमार लिख option यही होगा हमारा सही option D चचेरा ब्लिक ममेरा भाई hopefully clear हो रहा होगा सभी को नहीं हो रहा हो तो बताओ पेटा लाइस क्लास का यहीं मतलब होता है कि हम लोग बात चीज भी करें और क्लास भी करते रहें सभी को क्लियर है किसी को कोई डाउट हो अभी बताया तो फिर हम वागे बढ़ें चलो तो देखो पेटा यह कुशन SSC CGL 2017 हाल फिलहाल का ही CGL का कोईशन है ठीक है लेकिन यहाँ पर यह चीज ध्यान देना कि यहाँ जो CGL में कोईशन आता है वहाँ दोनों पक्षिक की बात होती है यहाँ पर स्कुनित ने भी अपनी बात कही कि भीया मेरा यह संबंद है और इस तरीके संबंद को भी किया गया और जहाँ पर यह दोनों करिया जुड़ जाती है वहाँ से आपको देखना होता है ठीक है कुशन नंबर 9 देखो भीया क्या है यह यह भी CGL 2017 कहीं परस्ते एक लड़की की ओर संकेत करते हुए चेतन ने कहा वह मेरी दादी की एक मात्र संतान की पुत्री है चेतन उस लड़की से किस प्रकार संबंदित है तो यहाँ दो लोगों की बात हो रही है भाई, very good यहाँ दो लोगों की बात हो रही है एक लड़की की और चेतन की ठीक है एक लड़की की बात हो रही है कह कौन रहा है कह रहा है चेतन क्या कह रहा है गुड़ भाई होगा चेतन क्या कह रहा है यह देखो वह मेरी दादी चेतन अपनी बात कर रहा है ठीक है चेतन कह रहा है वह मेरी दादी तो सबसे नीचे हम लोग बना देते हैं चेतन को चेतन की दादी मतलब इनके चेतन के फादर और फादर की मदर मतलब चेतन के रेफरेंस है यह ग्रैन मदर हो गई ठीक है माइनस साइन लगा दो वह मेरी दादी के एक मातर संतान यहाँ पे क्या बोल ला है एक मातर संतान तो इनके पिता तो होंगे ही होंगे और कोई इनके भाई या बहन इनके पिता की अब पॉसिबल नहीं है एक मातर संतान मतलब अब ना इनके बहन हो सकती है ना इनके भाई ह सकते हैं तो इनकी दादी के एक मात्र संतान मतलब अब चेतन के पिता की बात हो रही है अब इसके बात क्या बोल ला है की पुत्री है एक मात्र संतान की पुत्री मतलब इनकी बेटी इनकी बेटी हुई इनकी बेटी हो गई बेटी में मैंने साइन लगा दो अब एक ही पिता क अब यह क्या करना है थिए सब्सक्राइब क्या पूचन कोशन पूच रहा है उस लड़की से चेतन उसोड़की से किस प्रकास संबन्द देते हैं तो चेतन इस लड़की का भाई है ठीक है चेतन इस लड़की का भाई है C option से ही हो गए दस्वर गुशन देखो बेटा क्या है बस में एक लड़की की ओर इसारा करते हुए एक आदमी ने कहा हुआ मेरे ने अपने मित्र से कहा क्या कहा बेटा अपने मित्र से कहा वह मेरे पिता की पत्नी के लोते पुत्र की पुत्री है लड़की उस आदमी से किस प्रकार संबन्द थे 2011 का question है पुत्री पुत्री येस सर्थ चलो very good सभी का गया पुत्री चलो देख भी लेते हैं जल्री से यहाँ पर बात हो रही है लड़की की और किसकी आदमी की दो लोगों की बात हो रही है एक लड़की है माइनस लगा दो यहाँ पर और एक आदमी है प्लस लगा दो ठीक है इस सारा करते हुआ आदमी ने अपने मित्र से कहा तो मित्र को तो हम मानते ही नहीं है क्योंकि रिलेशन में तो आता ही नहीं तो मित्र को हड़ा दो क्या कह रहा है वह मेरे पिता की पत्नी आदमी कह रहा है ठीक है तो आदमी के ज्या लिख देते हैं आदमी ठीक है आदमी प्लस लगा दो कह रहा है वहां मेरे पिता की पत्नी अब इनके पिता प्लस साइन लगा दो की पत्नी इनकी माता होंगी इनके मेरे पिता की पत्नी के एकलोते पुत्र के एकलोते पुत्र मतलब ये आदमी अपनी ही खुद की बात कर रहा है एकलोता पुत्र अपने माता पिता का क्या है ये एकलोता पुत्र है ठीक है तो ये अपनी आदमी बात कर जा एकलोते पुत्र की पुत्री है यहाँ पे इनकी पुत्री की बात हो रही है इनकी पुत्री है अब ये पुत्री पे स्टेटमेंट खतम हो गया तो मतलब ये किसकी बात हो रही थी ये पुत्री कौन है ये पुत्री ही लड़की है ये पुत्री ही लड़की है अब आपसे क्या पूछ रहा है लड़की उस आदमी से किस प्रकार संबन देते हैं तो लड़की आदमी की क्या हो गई बेटा लड़की उस आदमी की पुत्री बी आप्शन वो फुलिए हो गया चलो